नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब पटना के लोग 3D में देख सकेंगे तारों की दुनिया। Bhagalpur में 10वीं और ITI pass को मिलेगी बम्पर नौकरी। फर्जी शिक्षक को पुलिस ने किया गिरफ्तार। Bihar में इस वर्ष सामान्य से कम होगी वर्षा। जीटी वर्सेस सीएसके के बीच होने वाला IPL 2023 का final होगा खास। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। अब पटना के लोग 3D में देख सकेंगे तारों की दुनिया। पटना के लोग बहुत जल्दी 3D में तारों की दुनिया को देख सकेंगे। बता दें कि Bihar की राजधानी पटना में स्थित तारामंडल में अमेरिकन 3D screen और जर्मन 3D project को इंस्टॉल कर दिया गया है और अब बहुत जल्द ही इसके माध्यम से दर्शकों को सौर मंडल पर बनी वर्ल्ड क्लास फिल्म दिखाई जाएगी। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इसकी शुरुआत जून के तीसरे सप्ताह में की जा सकती है। मालूम हो कि फिलहाल के लिए 10 फिल्मों का चयन किया गया है जिसे दर्शकों को दिखाया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना स्थित तारामंडल का आधुनिकीकरण करीब 34 करोड़ रुपए की लागत से किया जा रहा है। मालूम हो कि दर्शकों को घर बैठे भी 2D और 3D show के लिए टिकट कटाने की सुविधा मुहैया कराई जाएगी। फर्जी शिक्षक को पुलिस ने किया गिरफ्तार। इन दिनों Bihar में फर्जी शिक्षकों पर प्रशासन की ओर से कड़ी कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि इसी कड़ी में पुलिस के द्वारा बीते दिन Bihar के बांका के उत्क्रमित मध्य विद्यालय कटहरा से एक फर्जी शिक्षक की गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान Bhagalpur के सनोखर बाजार निवासी मधुकर कुमार राणा के रूप में की गई है। बता दें कि शिक्षक का बीएड प्रमाण पत्र फर्जी पाने के कारण उसके खिलाफ अमरपुर थाना में केस दर्ज कराया गया है, जिसमें कहा गया है कि उच्च मध्य विद्यालय कटहरा में पदस्थापित शिक्षक द्वारा राष्ट्रीय विश्वविद्यालय जोधपुर राजस्थान से बीएड का प्रमाण पत्र जमा किया गया था, जो जांच में फर्जी पाया गया है। Patna Metro के Priority Corridor का 40% काम पूरा। Bihar की राजधानी पटना में बन रहे Patna Metro के Priority Corridor का 40% काम पूरा हो चुका है। बता दें कि अभी फिलहाल you girder रखने का काम चल रहा है, जिसे रखने के बाद आधार तैयार हो जाएगा और फिर उस पर ट्रैक बिछाने के साथ इलेक्ट्रिक आदि काम होने शुरू हो जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि लगभग 7 किलोमीटर लंबे इस कॉरिडोर पर 5 मेट्रो स्टेशन का निर्माण किया जाएगा, जिसमें मलाही पकड़ी, खेमनी चक, भूतनाथ, जीरो माइल और पाटलिपुत्र बस टर्मिनल के पास बनाया जाएगा। मालूम हो कि मेट्रो से जुड़े अफसरों के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Priority Corridor का निर्माण कार्य वर्ष 2024 तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके साथ ही अगले माह से भूमिगत खुदाई के काम में भी तेजी लाई जाएगी। वहीं जून महीने से दूसरा टीबीएम भी खुदाई में लगाया जाएगा। देश को मिला आज नया संसद भवन। आज यानी कि 28 मई को देशवासियों के लिए खास दिन है, क्योंकि आज देश को नया संसद भवन मिला है। बता दें कि पीएम मोदी के द्वारा नए संसद भवन का लोकार्पण किए जाने के बाद ट्विटर पर कहा गया कि आज का दिन हम सभी देशवासियों के लिए अविश्वसनीय है। संसद का नया भवन हम सभी को गर्व और उम्मीदों से भर देने वाला है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि यह दिव्य और भव्य इमारत जन जन के सशक्तिकरण के साथ ही राष्ट्र की समृद्धि और सामर्थ्य को नई गति और शक्ति प्रदान करेगी। बता दें कि देश के नए संसद भवन के उद्घाटन पर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, पीएम मोदी और राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश के द्वारा सभी को संबोधित किया गया। मालूम हो कि आज नए संसद भवन के उद्घाटन के दौरान देशवासियों को 75 रुपए का सिक्का और स्टाम्प मिला है। वहीं पीएम मोदी के द्वारा 3 ग्रुप फोटो सेशन भी कराया गया, जिसमें श्रमजीवी हाउसिंग मंत्रालय और टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड शामिल है। इसके साथ ही उद्घाटन के दौरान पीएम मोदी के द्वारा लोकसभा कक्ष में सेंगोल भी स्थापित किया गया है।
Bihar में Haridwar की तरह दिखेगा Simariya Dham. राज्य में पर्यटन क्षेत्रों का विकास हो सके इसके लिए Bihar सरकार के द्वारा कई कोशिशें की जा रही है। बता दें कि इसी कोशिश के तहत Bihar सरकार के द्वारा राजगीर समेत राज्य के अन्य स्थानों पर पर्यटन क्षेत्र को विकसित किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बहुत जल्द ही Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा Simariya Dham के सौंदर्यीकरण के काम का शुभारंभ किया जाएगा। मालूम हो कि Simariya Dham के सौंदर्यीकरण का काम जल संसाधन विभाग के द्वारा करीब एक सौ चौदह दशमलव नौ सात करोड़ रुपए की लागत से पूरा किया जाएगा। बता दें कि इस परियोजना के तहत राजेंद्र सेतु और निर्माणाधीन छह लेन नए पुल के बीच करीब पाँच सौ पचास मीटर लंबाई में रिवर एज प्रोटेक्शन कार्य के साथ सीढ़ी घाट बनाया जाएगा। इसके साथ ही इस स्थान पर चेंजिंग रूम में भी निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा स्नान घाट के समानांतर सुरक्षा व्यवस्था, धार्मिक अनुष्ठान के लिए मंडप, पार्क और श्रद्धालुओं के लिए बैठने की व्यवस्था समेत अन्य सभी सुविधाजनक चीजों का निर्माण किया जाएगा। मालूम हो कि ऐसा कहा जा रहा है कि अगर सिमरिया घाट का सौंदर्यीकरण होता है तो बड़ी संख्या में पर्यटक यहाँ पहुंचेंगे। Bhagalpur में 10वीं और ITI pass को मिलेगी बम्पर नौकरी। अगर आप भी नौकरी की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar के Bhagalpur में अवर प्रादेशिक नियोजनालय कार्यालय में 30 मई को एक दिवसीय नियोजन कैंप का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें गुजरात की कंपनी वेल्सपन इंडिया लिमिटेड के द्वारा मैट्रिक एवं ITI pass अभ्यर्थियों के लिए मशीन ऑपरेटर एवं मशीन ऑपरेटर टेक्सटाइल के पचास पदों पर नौकरी दी जाएगी। हालांकि नियोजन कैंप में भाग लेने के लिए अभ्यर्थियों को नियोजनालय में निबंधन कराना आवश्यक है। मालूम हो कि यह कैंप बिल्कुल निःशुल्क है। मादक पदार्थों के तस्करों की संपत्ति भी जब्त करेगी ANTF. राज्य में मादक पदार्थों की तस्करी पर रोक लगाया जा सके इसके लिए एंटी लीकर टास्क फोर्स की तर्ज पर एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स यानी कि ANTF का गठन किया गया है, जो पूरे राज्य में मुहिम चलाकर छापेमारी करने का काम करेंगे और तस्करों की अवैध संपत्ति का पता लगाएंगे और संपत्ति को जब्त करने से संबंधित काम करेंगे। बता दें कि ANTF से संबंधित आदेश पुलिस मुख्यालय के द्वारा जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस टास्क फोर्स के गठन से संबंधित आदेश जून दो हज़ार बाईस में जारी किया गया था, लेकिन अब इसे ज्यादा सशक्त बनाने का काम किया गया है और इसके काम के दायरे को बढ़ा दिया गया है। बता दें कि यह टास्क फोर्स ईओयू के अंतर्गत कार्य करेगी और इसका नेतृत्व ईओयू के एडीजी के द्वारा किया जाएगा। Bihar में इस वर्ष सामान्य से कम होगी वर्षा। मौसम विभाग के द्वारा जारी पूर्वानुमान के अनुसार केरल में 4 जून तक मानसून की दस्तक हो जाएगी, जिसके कुछ दिनों बाद यानी कि 13 से 14 जून के बीच Bihar में भी मानसून दस्तक दे देगा। बता दें कि मौसम विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस वर्ष में Bihar में सामान्य से कम वर्षा होने की संभावना जताई गई है। मालूम हो कि दी गई जानकारी के अनुसार औसतन वर्ष जून महीने में Bihar में एक सौ सड़सठ दशमलव सात मिलीमीटर पानी होती है, लेकिन पूर्वानुमान के मुताबिक Bihar में मानसून के दौरान सामान्य वर्षा एक हजार सत्रह दशमलव दो मिलीमीटर होती है, जो कि इस बार कम होने की संभावना है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार Bihar में मानसून देर से दस्तक दे रही है। मालूम हो कि मानसून केरल के तट से टकराने के तेरह से चौदह दिन बाद सामान्य तौर पर Bihar में दस्तक देती है। राज्य के पाँच सौ पैंतालीस में से एक सौ सत्तावन निजी स्कूलों का U-DISE code रद्द। राज्य के 545 में से एक सौ सत्तावन निजी स्कूलों का U-DISE code को रद्द कर दिया गया है, जिसकी जानकारी संबंधित जिला शिक्षा कार्यालय के द्वारा U-DISE पोर्टल पर पोर्टल पर अपलोड कर दी गई है। यानी कि अब जिन भी स्कूलों के U-DISE code को रद्द किया गया है वे आधिकारिक रूप से बंद हो जाएंगे। वहीं जिला शिक्षा कार्यालय की माने तो इन स्कूलों में पढ़ रहे छात्रों का नामांकन अब सरकारी स्कूलों में करवाया जाएगा। बता दें कि शिक्षा मंत्रालय द्वारा सभी सरकारी और निजी स्कूलों को U-DISE भरने का आदेश दिसंबर दो हज़ार में ही दिया गया था। साथ ही सीबीएसई ने भी सभी स्कूलों को इसे जल्द से जल्द भरने को कहा था, जिसके लिए सीबीएसई की वेबसाइट पर भी पहली बार नोटिफिकेशन जारी किया गया था। proxy बनाकर दी BPSC की परीक्षा। Bihar लोक सेवा आयोग सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में Bihar सरकार के एक अधिकारी के द्वारा proxy बनाकर परीक्षा दी गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी तब सामने आई जब आयोग के द्वारा मिले एक पत्र की जांच की गई। बता दें कि Bihar सरकार के जिस अधिकारी के द्वारा proxy पर परीक्षा दी गई है वह ग्रामीण विकास अधिकारी सुमित कुमार है, जिसने उच्च माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाध्यापक की नियुक्ति परीक्षा दी थी। वहीं जैसे ही इस बात की सूचना मिली आयोग के प्रशाखा पदाधिकारी वहीं जैसे इस बात की सूचना मिली आयोग के प्रशाखा पदाधिकारी प्रदीप कुमार के द्वारा सुमित कुमार और प्रधानाध्यापक पद के अभ्यर्थी रत्नेश कुमार के खिलाफ सचिवालय थाने में प्राथमिकी दर्ज करवा दी गई और फिलहाल आरोपी की गिरफ्तारी की प्रयास जारी है। बता दें कि आयोग को इस बात की जानकारी पत्र लिखकर सुपौल जिले के त्रिवेणीगंज निवासी विवेक कुमार यादव के द्वारा दी गई थी। Bihar के One Stop Center में तैनात महिला कर्मियों की बढ़ी परेशानी। Bihar के सात जिले ऐसे हैं जहां One Stop Center का संचालन किया जाता है, जहां महिलाएं कॉल कर खुद पर हो रही हिंसा को लेकर एक ही छत के नीचे पुलिस परामर्श विधिक समेत सभी से मिल सके। लेकिन इन सेंटर में काम करने वाली महिलाओं को कई परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष दो हजार बाईस तेईस में कॉल सेंटर में कुल तिहत्तर हजार एक सौ तेरह कॉल किए गए हैं, जिनमें से लगभग चौवन हजार चार सौ सोलह कॉल्स फॉल्स थे। वहीं इसमें सबसे अधिक कॉल ब्लैक कॉल थी। यही वजह है कि इन सेंटरों में तैनात महिला कर्मियों की परेशानी बढ़ गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस सेंटर पर बाल विवाह, घरेलू हिंसा, दहेज के लिए हिंसा, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, मानसिक प्रताड़ना, शारीरिक हिंसा, यौन शोषण समेत महिलाओं से जुड़ी कई अन्य तरह की शिकायतों का निपटारा किया जा रहा है। Kushwaha ने बुलाई पार्टी पदाधिकारियों की बैठक। आज पहली बार पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र Kushwaha के द्वारा Bihar की राजधानी पटना में पार्टी पदाधिकारियों की बैठक बुलाई गई, जो कि दो दिन चलने वाली है, यानी कि यह बैठक कल तक चलने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बैठक की शुरुआत आज सुबह ग्यारह बजे से की गई है। मालूम हो कि आज और कल होने वाली यह दोनों बैठक पार्टी कार्यालय में आयोजित की गई है, जो कि पटना में स्थित है। बता दें कि इस बैठक की अध्यक्षता पार्टी के Bihar प्रदेश अध्यक्ष व पूर्व विधायक रमेश सिंह Kushwaha के द्वारा की जा रही है। वहीं इस बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र Kushwaha समेत पार्टी के पदाधिकारी, पार्टी नेता और विभिन्न प्रकोष्ठ के लोग शामिल होने वाले हैं। Sushil Modi ने सीएम नीतीश से पूछा कड़ा सवाल। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य Sushil Modi के द्वारा कुछ कड़े सवाल पूछे गए हैं। उन्होंने उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को नए संसद भवन पर सवाल उठाने से पहले इस बात का जवाब देना चाहिए कि पटना संग्रहालय का विशाल ब्रिटिशकालीन भवन रहते एक हजार करोड़ की लागत से Bihar म्यूजियम और श्रीकृष्ण मेमोरियल हॉल के रहते बापू सभागार क्यों बनवाए गए। उन्होंने कहा कि जब दो हज़ार छब्बीस के बाद सांसदों की संख्या बढ़ाने पर से रोक हटेगी तो उसकी जरूरत को पुराना सांसद पूरा नहीं कर पाएगा। ऐसे में क्या भविष्य की तैयारी नहीं की जानी चाहिए? मुख्यमंत्री केंद्र सरकार की ओर से आहूत बैठकों में नहीं जाएंगे और प्रधानमंत्री के Bihar आने पर वे उनके स्वागत के शिष्टाचार का कर्तव्य भी नहीं निभाएंगे, तो इससे Bihar का भला कैसे होगा? नीति आयोग की बैठक में दो हज़ार सैंतालीस के विकसित भारत के रोड मैप पर चर्चा होनी है। मुख्यमंत्री बताएं कि क्या इस विमर्श से Bihar को बाहर रहना चाहिए? क्या दो हज़ार सैंतालीस में Bihar को शेष भारत से पिछड़ा रह जाना चाहिए?
जीटी वर्सेस सीएसके के बीच होने वाला IPL 2023 का फाइनल होगा खास। आज रविवार को इंडियन प्रीमियर लीग 2023 का फाइनल मुकाबला चेन्नई सुपर किंग्स गुजरात टाइटंस के बीच शाम साढ़े सात बजे से नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाना है। बता दें कि आज का यह मैच बेहद ही खास होने वाला है, क्योंकि इतिहास में ऐसा पहली बार होगा जब इम्पैक्ट प्लेयर के नियम के साथ आईपीएल खेला जाएगा। इसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि आखिरी आईपीएल हो सकता है जिसमें धोनी खेलते नजर आने वाले हैं, क्योंकि भले ही एम एस धोनी ने अपने रिटायरमेंट को लेकर स्पष्ट बयान न दिया हो, लेकिन इसको माही का आखिरी सीजन माना जा रहा है, क्योंकि भले ही एम एस धोनी, अरे क्या प्रॉब्लम है भाई तुमको, दो दो बार कैसे आ गए तुम यहाँ पे? जानिए आज Bihar में क्या है petrol diesel के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को petrol diesel के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज petrol एक सौ सात दशमलव दो चार रुपये और diesel चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में petrol एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपये और diesel चौरानवे दशमलव सात सात रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में petrol कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपये और diesel पंचानवे दशमलव पाँच शून्य रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में petrol कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपये और diesel कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में petrol कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपये और diesel कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में petrol का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां petrol एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपये प्रति लीटर और diesel छियानवे दशमलव दो तीन रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन मदर पूछे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने मदर पूछे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रवि कुमार राम, अमित कुमार, कुमारी संजना, आदित्य कुमार, मोटू रंगीला, रंजीत मिश्रा, नुन्नू गोलू कुमार, शंकर मुखिया, उमेश ऋषिदेव, पी के पासवान, सुरुचि कुमारी, पवन सिंह, अनवर करीम खान, अहमद मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज आईपीएल के फाइनल मुकाबले में सीएसके और जीटी में से आपकी मनपसंद टीम कौन सी है और किसे आप सपोर्ट कर रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखें चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।